प्रिय विद्यार्थियों, मैं इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय और शिक्षा विद्यापीठ की ओर से आप सभी का अपने बीएड कार्यक्रम में स्वागत करता हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा बीएड कार्यक्रम दो वर्ष का मुक्त और दूरस्थ माध्यम से चलने वाला कार्यक्रम है, जो राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटीई से मान्यता प्राप्त है। हमारे बीएड कार्यक्रम का उद्देश्य माध्यमिक और उच्चतर माध्यमिक स्तर पर शिक्षण अधिगम प्रक्रिया की एक समझ आप में विकसित करना है, क्योंकि आप बीएड कार्यक्रम को करने के बाद माध्यमिक और उच्चतर माध्यमिक स्तर पर शिक्षण कार्य करेंगे। हमारा बीएड कार्यक्रम एक विद्यार्थी शिक्षक के रूप में आपको शिक्षा के विविध परिप्रेक्ष्यों पर आलोचनात्मक चिंतन में मदद करता है। साथ ही हमारे इस कार्यक्रम में ज्ञान निर्माण हेतु अध्येताओं की सक्रिय भागीदारी में मदद के लिए सैद्धांतिक और प्रयोगात्मक पक्षों दोनों को सम्मिलित किया गया है। यदि आप हमारे बीएड कार्यक्रम के उद्देश्य देखेंगे तो जानेंगे कि हमारा बीएड कार्यक्रम समकालीन भारतीय समाज में शिक्षा के जो परिप्रेक्ष्य हैं, उनकी समझ आप में विकसित करने का प्रयास करता है। साथ ही यह कक्षा कक्ष में जो भाषाई विविधता आप देखते हैं, उसकी शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में क्या भूमिका हो सकती है, इसके प्रति आपको संवेदित करता है। हमारा बीएड कार्यक्रम विद्यालय पाठ्यचर्या में जो शास्त्रीय ज्ञान है, डिसिप्लिनरी नॉलेज है, उसके संप्रत्ययीकरण में जो भी परिवर्तन हुए हैं, उनकी समझ विकसित करने का प्रयास करता है। साथ ही ये कार्यक्रम विद्यालय, कक्षा, पाठ्यचर्या, पाठ्यपुस्तक, सामाजिक संस्थाओं आदि में जो जेंडर असमानताएँ व्याप्त हैं, उनको पहचानने, उनको चुनौती देने और उनको दूर करने के लिए आपको तैयार करता है। हमारा बीएड कार्यक्रम आपको अधिगम अनुभवों के संगठन हेतु आवश्यक क्षमताओं को प्राप्त करने के योग्य बनाता है। साथ ही यह आप में अधिगम में मदद हेतु उचित आकलन युक्तियों के चयन और प्रयोग हेतु आवश्यक क्षमताओं को विकसित करता है। हमारे बीएड कार्यक्रम का उद्देश्य विभिन्न पाठ्यचर्यात्मक क्षेत्रों के बीच निकट संबंध स्थापित करने हेतु आप स्वयं अपने बच्चों, समुदाय और विद्यालय को कैसे संलग्न करेंगे, इसके लिए आपको तैयार करता है। और साथ ही ये कार्यक्रम शिक्षण अधिगम प्रक्रिया और विद्यालय प्रबंधन में सूचना संप्रेषण प्रौद्योगिकी आईसीटी को समाहित करने और उपयोग करने की योग्यता आप में विकसित करता है। हमारा बीएड कार्यक्रम आपके अनुभवों को क्रमबद्ध कर आपकी वृत्तिक क्षमताओं को मजबूत करने के लिए कार्य करता है और आपको माध्यमिक और उच्चतर माध्यमिक विद्यालयों में एक प्रशिक्षु के रूप में संलग्न कर विद्यालयों के क्रियाकलापों का साक्षात अनुभव आपको प्रदान करने का प्रयास करता है।
हमारे बीएड कार्यक्रम की अवधि दो वर्ष है, परंतु चूंकि यह मुक्त और दूरस्थ माध्यम का पाठ्यक्रम है, इसलिए इस पाठ्यक्रम को पूरा करने की अधिकतम अवधि पांच वर्ष है। हमारे अनुदेशन का माध्यम हिंदी और अंग्रेजी भाषाएं हैं। आप हमारी पाठ्य सामग्री, प्रश्न पत्र, अपने दत्त कार्य दोनों में से किसी एक भाषा में कर सकते हैं। ये कार्यक्रम की रूपरेखा है। प्रथम वर्ष में पांच मूल पाठ्यक्रम हैं जो सोलह क्रेडिट के हैं। दो शिक्षण विषय आधारित पाठ्यक्रम है। हम पांच शिक्षण विषय आधारित पाठ्यक्रम देते हैं, उनमें से कोई दो आपको चुनने हैं। एक कार्यशाला है बारह दिवस की जो चार क्रेडिट की है। आपको दो वृत्ति क्षमता वृद्धि पाठ्यक्रम दिए जाते हैं और एक विद्यालय प्रशिक्षण का कार्यक्रम है। तो ये प्रथम वर्ष में आपको इतनी चीजें करनी है। वहीं द्वितीय वर्ष में मूल पाठ्यक्रम चार हैं जो बारह क्रेडिट के हैं। वैकल्पिक पाठ्यक्रम एक है, हमने तीन वैकल्पिक पाठ्यक्रम आपको उपलब्ध कराए हैं, आपको उनमें से कोई एक चुनना है। आपको अपनी द्वितीय कार्यशाला जो कि बारह दिवस की है वो द्वितीय वर्ष में भी करनी है। आपको दो और वृत्ति क्षमता वृद्धि पाठ्यक्रम है वो पूरे करने हैं और साथ ही अपना विद्यालय प्रशिक्षण करना है जो प्रथम वर्ष की तुलना में अधिक अवधि का है। आपको हमारे बीएड कार्यक्रम को सफलतापूर्वक पूरा करने के लिए न्यूनतम बहत्तर क्रेडिट के पाठ्यक्रम पूर्ण करने होंगे। अब हम बात करते हैं प्रथम वर्ष में कौन-कौन से पाठ्यक्रम हैं। जो मूल पाठ्यक्रम है वे पांच हैं: बाल्यावस्था एवं वृद्धि, समकालीन भारत और शिक्षा, अधिगम और शिक्षा, पाठ्यचर्या पर्यंत भाषा, शास्त्रों एवं विषयों की समझ। ये पांच मूल पाठ्यक्रम हैं। साथ ही हम पांच शिक्षण विषय आधारित पाठ्यक्रम देते हैं: विज्ञान शिक्षण शास्त्र, सामाजिक विज्ञानों का शिक्षण शास्त्र, गणित शिक्षण शास्त्र, अंग्रेजी का शिक्षण शास्त्र, हिंदी का शिक्षण शास्त्र, जिनमें से कोई दो विषय आपने चयन किए होंगे। आपको प्रथम वर्ष में एक बारह दिवस की कार्यशाला करनी है। दो पाठ्यक्रम विषय वस्तु का पठन एवं विमर्श और सूचना संप्रेषण प्रौद्योगिकी के अनुप्रयोग, ये वृत्ति क्षमता वृद्धि संबंधी प्रयोगात्मक पाठ्यक्रम है। और साथ ही आपको एक पाठ्यक्रम विद्यालय प्रशिक्षण जो चार सप्ताह का है वो आपको प्रथम वर्ष में पूरा करना है। वहीं द्वितीय वर्ष में जो मूल पाठ्यक्रम है वे हैं ज्ञान एवं पाठ्यचर्या, अधिगम के लिए आकलन, एक समावेशी विद्यालय का सृजन, जेंडर, विद्यालय और समाज। इन चारों मूल पाठ्यक्रमों को आपको पूरा करना है। साथ ही हमने तीन वैकल्पिक पाठ्यक्रम आपको उपलब्ध कराए हैं: मुक्त एवं दूरस्थ शिक्षा, निर्देशन एवं परामर्श, सूचना एवं संप्रेषण प्रौद्योगिकी। इनमें से किसी एक पाठ्यक्रम का चयन आपने किया होगा, उसी पाठ्यक्रम को आपको पूरा करना है।
द्वितीय वर्ष में भी एक बारह दिवस की कार्यशाला है, जो कार्यशाला द्वितीय के नाम से जानी जाती है। दो और वृत्तिक क्षमता वृद्धि संबंधी पाठ्यक्रम है, शिक्षा में अभिनय एवं कला, आत्मबोध एवं योग, ये दोनों पाठ्यक्रम आपको पूरे करने हैं। और विद्यालय प्रशिक्षण द्वितीय, जो कि प्रथम वर्ष की तुलना में अधिक अवधि और अधिक क्रेडिट का है, आप देखेंगे प्रथम वर्ष में चार क्रेडिट का था, द्वितीय वर्ष में बारह क्रेडिट का है, ये आपको करने हैं। हमारे अनुदेशन तंत्र में हम आपको मुद्रित पाठ्य सामग्री उपलब्ध कराते हैं। आजकल हमारी ये पाठ्य सामग्री हमारे ई ज्ञान कोश और आपके मोबाइल में IGNOU ई कंटेंट ऐप के माध्यम से भी आपको उपलब्ध कराई जा रही है। आप उसको वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही हम अपने विभिन्न पाठ्यक्रमों में ऑडियो और वीडियो प्रोग्राम बनाते हैं जो हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचते हैं। आपको प्रत्येक पाठ्यक्रम में प्रत्येक आपको प्रत्येक सैद्धांतिक पाठ्यक्रम में कुछ दत्त कार्य पूरे करने होते हैं। विद्यालय प्रशिक्षण के दौरान आपको विभिन्न प्रयोगात्मक कार्य करने हैं। सैद्धांतिक पाठ्यक्रमों के लिए आपके अध्ययन केंद्र पर निरंतर परामर्श सत्रों का आयोजन होता है। इन परामर्श सत्रों की जानकारी आपको अपने अध्ययन केंद्र से मिलती है और साथ ही हम कार्यशालाएं आयोजित करते हैं जो 12 दिवस की प्रथम वर्ष और 12 दिवस की द्वितीय वर्ष में होती है। जहां तक दत्त कार्यों का प्रश्न है, प्रत्येक सैद्धांतिक पाठ्यक्रम के लिए एक दत्त कार्य है जिसमें सामान्यतः तीन प्रश्न होते हैं। आपको अपने दत्त कार्यों को पूरा करके अपने अध्ययन केंद्र पर निर्धारित तिथि पर जमा करना होता है। जैसे यदि आपने जनवरी 2020 में प्रवेश लिया है तो आपके दत्त कार्यों को जमा करने की तिथि संभवतः सितंबर होती है। दत्त कार्य या तो आप अपने अध्ययन केंद्र से प्राप्त कर सकते हैं या फिर जो वेब लिंक दिया गया है इस वेब लिंक से आप IGNOU की वेबसाइट पर जाकर सीधे अपने दत्त कार्यों को हिंदी या अंग्रेजी किसी भी भाषा में डाउनलोड कर सकते हैं। दत्त कार्य या तो आप अपने अध्ययन केंद्र से प्राप्त कर सकते हैं या फिर जो वेब लिंक दिया गया है इस वेब लिंक से आप IGNOU की वेबसाइट पर जाकर सीधे अपने दत्त कार्यों को हिंदी या अंग्रेजी किसी भी भाषा में डाउनलोड कर सकते हैं। आप ये सुनिश्चित करें कि आप विद्यालय प्रशिक्षण के सभी क्रियाकलाप सरकार से मान्यता प्राप्त एक उच्च प्रारंभिक, माध्यमिक या उच्च माध्यमिक विद्यालय में ही करें, जिसका चयन आपने अपने प्रवेश लेते समय अपने अध्ययन केंद्र और क्षेत्रीय केंद्र की परिसीमा में ही किया हो। जहां तक विद्यालय प्रशिक्षण का प्रश्न है, ये कुल 20 सप्ताह का कार्यक्रम है जो दो हिस्सों में बटा है, प्रथम वर्ष में चार सप्ताह और द्वितीय वर्ष में 16 सप्ताह। आपको प्रशिक्षण विद्यालय में पूर्णकालिक शिक्षक की भांति सभी कार्य करने होंगे। आपके विद्यालय प्रशिक्षण का पर्यवेक्षण उस विद्यालय के प्रधानाचार्य, आप द्वारा पहचाने गए आपके सलाहकार अर्थात मेंटर्स और आपके अध्ययन केंद्र द्वारा नियुक्त पर्यवेक्षकों द्वारा किया जाएगा। जो वृत्तिक क्षमता वृद्धि संबंधी पाठ्यक्रम है, ऐसे कुल चार पाठ्यक्रम है, प्रथम वर्ष में दो और द्वितीय वर्ष में दो। आपको इनमें जो क्रियाकलाप सुझाए गए हैं वो या तो प्रशिक्षण विद्यालय में करने हैं या फिर कार्यशाला के दौरान करने हैं।
इन पाठ्यक्रमों के आकलन का आधार आपके क्रियाकलापों के प्रतिवेदन होंगे जो आप कार्यशालाओं के दौरान जमा करेंगे। ध्यान रखिए, वृत्ति क्षमता वृद्धि संबंधी चारों पाठ्यक्रमों में कोई भी सत्रांत लिखित परीक्षा नहीं होगी। कार्यशालाएं हमारे पाठ्यक्रम में बारह बारह दिवस की होती हैं, जो दो होंगी। कार्यशालाओं में कौशल और क्षमता विकास के अंतःक्रियात्मक क्रियाकलाप होंगे। कार्यशालाओं का आयोजन केवल अध्ययन केंद्र पर ही होगा और कार्यशालाओं में भाग लेने की अनुमति आपको तभी मिलेगी जब आप उस कार्यशाला से पहले वाले विद्यालय प्रशिक्षण कार्यक्रम को पूर्ण कर चुके होंगे। जहां तक मूल्यांकन का प्रश्न है, सैद्धांतिक पाठ्यक्रमों के लिए तीन तरह का मूल्यांकन अपनाया गया है। प्रत्येक इकाई में आप देखेंगे कुछ बोध प्रश्न दिए गए हैं जिनके उत्तर आपको लिखने हैं। वह आपका स्वयं का मूल्यांकन है, उसके, उसकी भारिता आपके अंतिम मूल्यांकन में नहीं जोड़ी जाती। साथ ही जो दत्त कार्य प्रत्येक सैद्धांतिक पाठ्यक्रम में है उनकी भारिता तीस प्रतिशत है, तो आपको वो पूरे करने हैं। और प्रत्येक सैद्धांतिक पाठ्यक्रम में जो लिखित परीक्षा होगी उसकी भारिता सत्तर प्रतिशत है। आप ध्यान रखिए, जो आपके प्रायोगिक पाठ्यक्रम है उनका मूल्यांकन आपके संसाधकों और आपके सलाहकारों द्वारा विद्यालय प्रशिक्षण के दौरान किया जाएगा। आप विद्यालय प्रशिक्षण के दौरान जितने भी क्रियाकलाप करेंगे उनके पोर्टफोलियो का आकलन वर्कशॉप के दौरान होगा। आपने कार्यशाला और विद्यालय प्रशिक्षण के दौरान जो वृत्तिक क्षमता वृद्धि संबंधी पाठ्यक्रमों के क्रियाकलाप किए हैं उनका भी आकलन कार्यशाला में किया जाएगा और कार्यशाला के विभिन्न सत्रों में आपका कैसा प्रदर्शन है इसका भी आकलन होगा। साथ ही प्रशिक्षण विद्यालय में क्रियाकलापों का आकलन अध्ययन केंद्र और क्षेत्रीय केंद्र द्वारा नियुक्त शिक्षक प्रशिक्षक भी करेंगे। ये ध्यान रखिए कि प्रत्येक पाठ्यक्रम के सतत और सत्रांत मूल्यांकन में अलग-अलग कम से कम डी ग्रेड प्राप्त करना अनिवार्य है और प्रत्येक पाठ्यक्रम को सफलतापूर्वक पूरा करने के लिए कुल मिलाकर कम से कम सी ग्रेड आपको प्राप्त करना होगा। यदि आप किसी कारणवश किसी निर्धारित सत्र में अपनी सत्रांत परीक्षा न दे पाएं तो आप उसको अगले सत्र में दे सकते हैं। ये सुविधा तब तक आपको उपलब्ध रहेगी जब तक आपके नामांकन का अधिकतम वैध समय अर्थात पांच वर्ष आपके पास उपलब्ध है। हम अक्षर ग्रेड प्रणाली अपनाते हैं, इसलिए हमारी परीक्षाओं में अंक नहीं दिए जाते। आपको grade A, B, C, D या ई दिया जाएगा, जिसका विवरण आप इस तालिका में देख सकते हैं। ए ग्रेड का अर्थ श्रेष्ठ, बी का बहुत अच्छा, सी का अच्छा, डी का संतोषजनक और ई का संतोषजनक है। आप ध्यान रखिए कि इस कार्यक्रम में सफल होने के लिए आपको प्रत्येक सैद्धांतिक और प्रयोगात्मक पाठ्यक्रम में अलग-अलग न्यूनतम सी ग्रेड प्राप्त करना होगा। आप अपनी विभिन्न समस्याओं के लिए विभिन्न लोगों से संपर्क कर सकते हैं। जैसे यदि आपको अपने प्रशिक्षण विद्यालय में कोई समस्या है जहां आपको अपने विद्यालय प्रशिक्षण एक और दो को करना है, साथ ही वृत्ति क्षमता वृद्धि संबंधी कुछ क्रियाकलाप करने हैं, उसके लिए उस विद्यालय के प्रधानाचार्य और आपके द्वारा चुने गए सलाहकार उपलब्ध रहेंगे। अध्ययन केंद्र जो कि एक शिक्षक प्रशिक्षण महाविद्यालय है, वहां आपके परामर्श सत्रों का आयोजन होगा, दत्ते कार्य वहां जमा किए जाएंगे और कार्यशालाएं वहां आयोजित होंगी। इसके लिए आप कार्यक्रम प्रभारी से, अपने शैक्षिक परामर्शदाता से और कार्यशाला संसाधक से संपर्क कर सकते हैं। इसके बाद भी यदि आपके मन में कोई प्रश्न हो, कोई जानकारी हो, तो आप जानकारी के लिए हमें हमारे mail ID S O E at the rate IGNOU dot A C dot in पर लिख सकते हैं। प्रिय विद्यार्थियों, मैं शिक्षा विद्यापीठ की ओर से एक बार पुनः B.Ed पाठ्यक्रम में आपका स्वागत करता हूं और आशा है कि आप इस पाठ्यक्रम को पूरा करने के बाद एक अच्छे शिक्षक के रूप में देश निर्माण में अपना योगदान देंगे।